हेलो गाइज, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने सिस्टम पे freeglut install कर सकते हो और कैसे आप अपने सिस्टम पे codeblocks के अंदर न्यू ग्लट प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हो बिना किसी पाथ इशू के और कैसे उसको रन कर सकते हो। तो इसके पहले जो भी आपने इंस्टॉल किया होगा उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको क्या करना है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दूंगा, उस लिंक पे जाओ और वहाँ से आप codeblocks डॉट ज़िप नाम का एक फोल्डर होगा उसको डाउनलोड कर लो। उसको डाउनलोड करके फिर उसको अनजिप करो। अनजिप करने के बाद से आपके पास कुछ ऐसा फोल्डर बन के आएगा codeblocks नाम से, इसको ओपन करो। ध्यान रहेगा इसके पहले आपने जो कुछ भी इंस्टॉल किया है codeblocks या फिर MinGW, उससे कुछ लेना देना नहीं है। आपको सिंपल यही करना है, कोई रिप्लेसमेंट नहीं करनी इसके अंदर फाइल के अंदर, क्योंकि मैंने ऑलरेडी कर रखी है इस फाइल्स में रिप्लेसमेंट, तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले आप इस codeblocks फोल्डर को ओपन करोगे तो आपको इसमें कई सारी चीज़ें मिलेंगी। आपको कुछ नहीं करना है, you just have to press this code blocks dot E X E. इसको जैसे आप प्रेस करोगे ना तो एक codeblocks खुल के आ जाएगा। ये चीज़ जो ये codeblocks के अंदर सारी चीज़ें, सारे फाइल्स रिप्लेस्ड होंगे, इसलिए आपको कुछ नहीं करना उसमें। आपके कंफर्मेशन के लिए मैं ये codeblocks का जो पुराना है उसको डिलीट कर देता हूँ और फिर नया codeblocks जो डॉट ई एक्स ई जो मैंने रन किया इसको ओपन करता हूँ। इसमें आपको क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट पे जाना है। सबसे पहले आपको गाइस ग्लट प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है, ना कि ओपन जीएल, ध्यान रहे। ग्लट प्रोजेक्ट पे क्लिक करो आप, फिर आपसे जो पूछेगा ये आप प्रोजेक्ट टाइटल आपसे पूछेगा, कुछ भी दे दो। और यहाँ पे आप आपकी मर्जी, आप चेंज करो या ना करो, नहीं कर सकते हो पाथ। पर इसके आगे जो पूछेगा ना, ये पाथ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। ये पाथ आपको क्या रखना है मैं आपको बताता हूँ एक बार। देखो इस थ्री डॉट्स पे क्लिक करो और आप कोशिश करो कि डेस्कटॉप पे ही इस चीज़ को रखो जा, ताकि इजीली पाथ को फाइंड करने में बहुत ईजी होगा। सी फोल्डर्स के अंदर बहुत मुश्किल होता है नेविगेट करना। तो ये codeblocks फोल्डर जो हमने डाउनलोड किया यहाँ पे, जो अनजिप करने के बाद आया, इस पे क्लिक करेंगे, इस सेलेक्ट फोल्डर पे जाएंगे और अभी सेलेक्ट फोल्डर नहीं, इस codeblocks पे क्लिक करेंगे, इसके अंदर जाएंगे और ये मीन मीन जी डब्ल्यू जो फोल्डर है ये हमारे काम की चीज़ है। इस पे इसके अंदर जाके फिर सेलेक्ट फोल्डर करेंगे तो आप देखोगे गाइस कुछ ऐसा पाथ आएगा codeblocks के अंदर codeblocks और फिर मीन जी डब्ल्यू। ये आप जब नेक्स्ट करोगे तो कोई भी यहाँ पे error नहीं आएगा और आपका नया ग्लट प्रोजेक्ट बन के तैयार हो जाएगा, जिसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट ये main dot C P P आएगा। और जब आप इस main dot C P P को बिल्ड एंड रन करते हो तो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा गाइस। ये एक ग्लट प्रोजेक्ट हो गया, आपको कई सारे थ्री डी शेप्स देखने को मिलेंगे। बहुत ही सिंपल था गाइस, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। जो मैंने आपको लिंक दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से एक code blocks dot zip folder को डाउनलोड करो, अनजिप करो। उस वो अनजिप करने के बाद से कुछ ऐसा बन के आ जाएगा। इसके अंदर आपको कोई चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है, बस इसको ओपन करो, code blocks dot E X E को क्लिक करो और क्लिक करने के बाद से codeblocks जो खुलेगा उसमें न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करो। और न्यू प्रोजेक्ट के अंदर पाथ जब आपको सेट करना है तो वो पाथ ये मीन जी डब्ल्यू के अंदर वाले पाथ आपको सेट करना है, ये चीज़ पूरा।
ओके गाइस, इसके पहले आपने जो कुछ भी इंस्टॉल किया होगा उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप उसको डिलीट करो ना करो कोई दिक्कत नहीं है, उसको छोड़ो। आप सिर्फ ये सारे के सारे स्टेप्स फॉलो करना जो मैंने आपको बताया। Thank you guys.